तो आज हम बात करेंगे विलिम ब्ले के ही पोएम लंडन के बारे में जो की बहुत ही अच्छी पोएम है इसमें पोएट ने एनलाइज किया है कुछ पॉइंट्स आउट किये हैं समाज की कुरूरता को लेके जो इंजस्टिस होता है नीचे दपके के लोगों के साथ जो इस बारे में मैं बहुत ही अच्छी पोएम है तो चलिए शुडू करते हैं इस पोएम को लंडन जिसका टाइटल है दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगी कि इसमें भी टोटल फोस् ट्रेंजा है फोस्तेंजा में आपको लाइन यान करके मैं इसका ड्रांसलेट करूंग तो चलिए हम बात करते हैं लंडन बाइ विलियम ब्लेक इसका जो फर्स टेंज है उसको हम स्टार्ट करते हैं इसमें कह रहे हैं विलियम ब्लेक कि I wander through each charted street near where the charted themes does flow and mark in every face I meet marks of weakness marks of woe तो इसमें विलियम ब्लेक कह रहे हैं कि मैं वह इसमें लंडन की गलियों में घूम रहे हैं और घूमते हुए यह बात अपनी एक पोम के जरीए वह पताना चाहते हैं सबको कि I wonder मैं घूम रहा हूं through each charted street Chartered का मतलब यहां पर दोस्तों कहना चाहते हैं कि जो पॉश एरिया होते हैं Chartered means designated जहां पर बोर्ट्स वगेरा गलियों में लगे होते हैं जो अगर हम कहीं पॉश केलोनी में जाते हैं वहां पर ब्लॉक और हाउस नंबर हाउस प्लेट सब कुछ लगा होता है लेकिन अगर क Chartered themes does flow जो हां वहां पर लंडन की आपको पता होगा नदी themes जो वहां पर बहती है जैसे यहां पर गंगा एक holy river है वहां पर भी थेमस बहुत ही बड़ी सबसे बड़ी नदी है लंडन की और वह बहुत होली भी मानी जाती है पवित्र मानी जाती है तो वह कह रहे हैं कि नियर वह देख रहे हैं जिनके फेसिस पे वह क्या पढ़ते हैं mark of weakness कमजोरी के निशा है mark of woe थकावट के वह देख रहे हैं कि लोग कितनी मायूसी से यहां पर घुम रहे हैं इदर और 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 वह घुमते इस पॉम को बया कर रहे हैं second stanza में in every cry of every man in every infant cry of fear in every voice in every band the mind forced manacles I hear तो वो कहते हैं कि in every cry of every man हर किसी इनसान की cry वो सुन पा रहे हैं feel कर पा रहे हैं in every infant cry हर वो नया बच्चा जो infant बच्चे होते हैं डर से पैदा होते हैं उन्हें अपनी मासे जुदा होने का डर होता है कई ने कई वो पैदा होती ही रोते हैं बच्चे तो हर उस infant की cry वह सुन पा रहे हैं, वो इतना connect कर पाए हैं अपने लंडन सिटी से, इतना connect हो रहे हैं और घूम रहे हैं और लोगों के face read कर रहे हैं और बोल रहे हैं in every voice, हर किसी की voice में सिर्फ कोई ना कोई बैन है, किसी ना किसी चीज को लेकर no है, no means कि वो उनके साथ हो र harassment हो रही है, किसी को job की परिशानी है, किसी को cruelty है, कोई infinity complex से पीडित है, तो सब लोग कहीं ना कहीं रो रहे हैं, उनकी cries वो सुन पा रहे हैं, the mind force manacles आई है, वो कहते हैं, सब के धिमागों में force forcefully लगी हुई है, manacles, manacles दोस्तों जंजीर को खा जाता है, जो लोही की सलाक, जंजीर होती है, उनको बोल रहे हैं, कि लोगों ने आपको कहीं ना कहीं, एक दूसरे की मजदूरी में बांधा हुआ है, अपने आपको अपनी आजादी को बांधा हुआ है, manacles में, जो की वो सुन पा रहे हैं, उसको फील कर पा रहे हैं, थर्स टेंजा में, वो कहते हैं, जगा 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 ऑफिसे में, कार, खानों में, हर जगा चिमनी का वहां पर बहुत यूज़ है, और उनकी सफाई के लिए, उस टाइम पर तो चिमनी स्वीपर्स होते ही थे, अब तो मशीने आ गई हैं, तो वहां पर छोटे बच्चों से, क्यूंकि उनके होल्स बहुत चोटे होते हैं, तो बच्चों से वहां पर जो अनात बच्चे होते हैं, उनसे सफाई करवाई जाती थी, और एवरी ब्लैकनि चर्च एपैल्स, वहां पर चर्च को ब्लैकनिंग इसलिए बोल रहे हैं, कि जो चर्च है पैल्स, चर्च के साथ में ही जो लोगों की घर हैं, कारखाने हैं, फैक्टरीज हैं, उनकी चिमनी स्वीपर्स से, जो बच्चे हैं छोटे उनसे साफ करवाई जा रही है, और चर् से सुन पा रहे हैं, गूत्वist स्वीपर्स नियुक्ता ऑफ़ा-टर कारे ज़िए जो अतना चाहना है और पर चैक्टरीज तौकिज बच दो लोगों से पनता है, को अंदोल्स स्वीयल्स, तैस पर की लोगो है, कैसा में से कार्च किले से युए दिस तुरतिशाए रही है यह क्रिटिकल अनलाइसिस आप समझ लिए प्लेग की तरफ से इस पोव में लंडन में जब वो कहते हैं कि सबसे ज्यादा कुरूल्टी वहां पर उनको देखने को मिल रही है जब आधी रात होती है और जो वह सुन पा रहे हैं कि हाव दे यूथ फुल जो वहां का यूथ है वहां के यूथ गर्ल्स है लड़किया वह प्रोसिट्टीट बन गई है तो वह कर्स कर रही है जैसे मिडनाइट उस्तिन के मजबूरी है वह उसको कर्स में अपनी पूरी सिट कर्स कर रही है बलाइस थर न्यू बॉर्न इंपेंट्स जो वार रहे है उनके खाने पीने की कोई सुष्विधा नहीं कुछ नहीं है वह क्यूं हो जाते है उनकी मजबूरी के वाच्छों को भाप कर्स कर रहे हैं कि थे सुनाओ ब्लाइट फिर्टीक्स और वहां के एक्टरनल अफेर्स है तो उस चीज को भी वह कर्स के रूप में देख रहे हैं कि उन्होंने जितना भी लिखा है दोस्तों मैं फिर से आपको बताना चाहूंगी कि जो यह पॉम है लंडन यह भी दोस्तों उनकी जो कलेक्शन है पॉम का विलियम ब्लेक का सौंग अफ में रखते थे और जो बाकी सारी अच्छी चीजे होते थी तो वह सौंग अफ इन्नोसेंस में उसको रखते थे तो यह जो लंडन पोम है यह सौंग अफ एक्सपीदियंस का कलेक्शन है दोस्तों इतना डीपली मैं आपको इसलिए बता पाते हूं ताकि आप इस चीज को अ मैं आपको बता दूंगी तो आप नेक्स्ट वीडियो भी जरूर देखें तो दोस्तों आशा करते हूं आपको यह वीडियो अच्छी लगिया होगी थैंक यू सो मॉच टेक केर